संसार में मुपत लेने की व्यवस्ता दानव मानव देव उर्परमात्मा ये चार प्रकार की श्रेणियों में दानव वो हुथा है जो देना ही नहीं चाता है देना सिखाई नहीं हो जाए वो लेना ही चाहता है जहां से मिल जाए बस ले लेना ही चाहता दालाओं देने की प्रती ही नहीं हो यह असूर पना है अब दिखो लोग पांच-पंद्रा रोटी भी बच जाती हैं तो दो-दो दिन फ्रीज में रख देते हैं कि चावल बच गया भात बच गया खिचरी बच गई वो कर देंगे फ्रीज में कल खाएंगे परसू खाएंगे अरे क्या यह असूर पना है बांटों जो भर लिया है वो नहीं मिलेगा आवास्तों में तो जो बांटों के बहुत मिलेगा साइज में हाथ बले छोटे हो लेकिन वहवार में नहीं होना चाहिए साइज में तो फिर क्या होता है कि शरीर की रजना माता पिता पर भी जा दिया थोड़ी बहुत इस तरह से पका हुआ भोजन दो तिन गंटे से अधिक नहीं रखना चाहिए घुता हुआ आटा फ्रीज में कर दे दो दो दिन तक कल बना लेंगे परसु बना लेंगे यह सब बुद्धी को विपृत करने वाली बात है इससे बचो उसमें बदबू मालूम नहीं पड़ते मतलब यह नहीं की होती नहीं उसमें दोस दिखते नहीं इसका मतलब यह नहीं की होते नहीं कि वहल अपनी लिए और अपने परिवार के लिए पकाने वाला चोरे बहुतों का विचार करेके पोजन पकाया जाता है पंचियों का विचार, अन्य जीओं का विचार, गायों का विचार, खुते का विचार, चिटियों का विचार इस प्रकार पकाने वाली माता अनपूर्णा है और गर की मुख्यस्त्री अनपूर्णा रूप होनी चाहिए अगवान ने उसको स्थान तो अनपूर्णा का दिया है लेकिन वो अनपूर्णा बने है अपने स्वरूप को सार्थक करें बातनी के लिए हाथ बने है किवल बटोर नहीं होना जाहिए क्योंकि यह संसार में यदि आपने बड़े मन से भी लोटाया तो यह समझ लो यहां कहीं भी टिकने की व्यवस्ता नहीं है मुपत लेने की दुनिया में इश्वर नहीं व्यवस्ता नहीं की वो तो लोटके ही आना इसले एक दाना बोत है फिर अजार उग जाता है लेकिन पहले एक बोना पड़ता है पहले एक लगाना पड़ता है उसके बाद उगता है तो दानव जीवन वो होता है जो सिर्फ लेना चाहता है देना सुभावी नहीं होता है मिल जाए कहां से वास और जब किसी को दे भी तो फिर तब दे जो बिगड़ा हुआ हो वो बहुत गलत है क्योंकि हम अन्य इनसान को देते हैं फिर वो चाहे दन में नाम में कितना भी हमसे छोटा क्यों नहों लेकिन वो इनसान है प्रभू की द्रश्टी में सब बराबरे के हैं और ऐसे में हम किसी इनसान को बिगड़ा हुआ दे तो ये समझ कर देना है आपको कि आपने जो दिया है वो ही हजार गुना होके आएगा अगर बिगड़ा हुआ बाटा तो बिगड़ा हुआ जो बाटा बोई आए वहबार में दानव पना नहीं होना चाहिए दानव देना नहीं चाहता सिर्फ लेना चाहता है और आगे चल कर वो दुख्यू होता है मनुष्य वो होता है मानवियता जिसमें होती है वो उसको जो जितना देता है मनुष्य उसको उतना देता है यह मानवियता है आपके घर पुत्रवदु आई पडोसी ने उसको सोका नोट दिया था आप याद रखो लें उसके घर पुत्रवदु आवे तब तक क्योंकि उसने सोका नोट दिया था हमारी घर में जब पुत्रवदु नहीं नहीं आई और पडोसी ने आशिरुवाद के साथ सोका नोट दिया था तो कुछ लोग तो पुत्रवदु को ही कहेंगे कि इसको रख दे ना उसके याँ बीचे महिने में आने वाली है वही नोट तो इनसान वहे उतना ही करता है जितना उसके साथ किसीने क्या वहवार इनसान करता है लेकिन देव वो होते हैं कि हम चुटकी भर करते हैं वो हमको हजार गुना लोटायाता है वो देव एक दाना होते हैं और हजार बन कर जाता है वो देव होता है लेकिन जहां बात परम की है परमात्मा की है वो सिर्फ देना ही जानता है बिना लिये परम तत्व में रखनी की व्यवस्ताई नहीं है लेने की व्यवस्ताई नहीं है वो तो बस बरसता है, वो सिर्फ देता है, इसलिए परम दाता कहा है, परमात्मा को, शीव समान दाता नहीं कहा, शीव को, गुरु समान दाता नहीं, गुरु को, वो सिर्फ लुटाना जानता है, तो दुनिया में शरीर धारियों के लिए मुभत में लेने की कोई विवस्ता नहीं है इसलिए हमें जो कुछ मिलता है प्रकाश, हवा, पानी वैसे भी वो वुरत्ती नहीं होनी चाहिए कुछ लोग सुबह उठते ही ये विचार करते हैं किस से मागू किस से मिलेगा मुझे किसका संपर्क करो काँ से मिल जाएगा याद रखिए दिन प्रति दिन दरिद्रता घेर लेगी आपको आज संपन बोई हो आज आपकी दाल रोटी चलती भी है तब भी मागनी की वरत्ती दरिद्रता की जड़ है और लूटाने की वरत्ती ही समरद्धी की जड़ है सुबह उठके ये विचार होना चाहिए कि फिलहाल जो मेरी परिष्थिते है इस परिष्थिती से हम समाज के लिए क्या कर सकते है आज की जो स्थिती के उससे हम क्या कर सकते है क्या हम रोटी दे सकते है क्या हम धन दे सकते है क्या हम समय दे सकते हैं, क्या हम विचार, समाज के लिए जिस दुनिया में हम आये हैं, इसके लिए आज के परिश्चिती से मेरे से क्या बन पाएगा, फिर करो ना करो, जितना करो बात लगे, लिकिन उठते ही कहां से मिल जाएगा, कौन मुझे देगा, संसार को अपिक्षा के द्रश्टी से देखने वाले लोग, आगे चलकर दरी-दरी होके रहते हैं, और संसार को सेवा भाव से देखने वाले लोग कि हम किस की सेवा कर सकते हैं, कितनी कर सकते हैं, किस प्रकार कर सकते हैं, ये विचार ही आगे चलकर समर्द करता है